Hello everyone, welcome back to my channel. So भाई कोई भी मौसम आता है तो वो अपने साथ स्किन और बालों के कोई ना कोई प्रॉब्लम तो लेकर ही आता है। अपने इस चैनल पर मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ home remedies related to skin and hair, और मैं कोशिश करती हूँ भाई कि होम रेमेडीज़ ना सिर्फ आसान हो बल्कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी हों। इस पॉइंट पे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर दें। हो सकता है मेरी कोई ना कोई वीडियो आपके काम आ जाए। आज जिस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाने वाली हूँ वो वैसे तो इतना ज़्यादा कॉमन मसला नहीं है, लेकिन भाई जिन लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि इसे क्योर करना और इसे ट्रीट करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ फटी एड़ियों की, जिसे इंग्लिश में cracked heels भी कहा जाता है। बात अगर फटी एड़ियों की की जाए तो भाई ये किसी एक मौसम से रिलेटेड मसला नहीं है, यानी कुछ लोगों को गर्मियों में भी ये मसला रहता है, कुछ लोगों को सर्दियों में हो जाता है और कुछ लोगों को तो पूरा साल रहता है। फटी एड़ियों का मसला किसी एक सीज़न से रिलेटेड नहीं होता। जी हाँ, ये सर्दी या गर्मी दोनों में हो सकता है। अब ऑब्वियसली ये एक प्रॉब्लम है तो इसका कोई ना कोई रीज़न तो ज़रूर होता है। तो आए सल्यूशन जानने से पहले ये जान लेते हैं कि भाई आखिर ये प्रॉब्लम होती क्यों है, क्यों हमारी एड़ियाँ फटने लग जाती हैं। अब ये बात तो ऑब्वियस है कि भाई हमारी एड़ियाँ तभी फटना शुरू होती हैं जब हमारे पैर ड्राई होना शुरू होते हैं और हमारी हील्स का एरिया हार्ड होना शुरू हो जाता है। तो जी अगर आप इस तरह के जूते पहनते हैं जिससे आपकी हील्स बहुत ज़्यादा डस्ट, पॉल्यूशन, कोल्ड, हीट, इन सारी वेदर और इन्वायरमेंट की चीज़ों से एक्सपोज होते हैं तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि आपकी हील्स क्रैक हो जाएं, आपकी एड़ियाँ फटने लग जाएं। और इससे ना सिर्फ आपकी एड़ियाँ फटने लगती हैं बल्कि आपके पैर डार्क और डिसकलर्ड भी होने लग जाते हैं। सो अगर आपको फटी एड़ियों का मसला आ रहा है या होना शुरू हो गया है तो आपने कोशिश करनी है कि या तो आप सॉक्स का इस्तेमाल करें या फिर इस तरह के कवर्ड जूते पहनें। अगर आप गर्म पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं या फिर आपकी जो पैर हैं, पैरों की हील्स हैं, वो केमिकल वाले प्रोडक्ट से बहुत ज़्यादा कांटेक्ट में आती हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है आपकी एड़ियाँ फटने का। आपने कोशिश करनी है कि बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें। गर्म पानी नो डाउट आपके पैरों को बहुत ज़्यादा रिलैक्स करता है, लेकिन अगर साथ में आप मॉइस्चराइजिंग और पैरों की क्लीनिंग नहीं करते तो ऑब्वियसली आपके पैर आहिस्ता आहिस्ता ड्राई पड़ने लग जाते हैं और फिर उनमें cracked heels का मसला होना शुरू हो जाता है।
उसके अलावा हमने अक्सर देखा है कि कुछ लोग जब बाथरूम वॉश कर रहे होते हैं या you know bathroom में कपड़े वॉश कर रहे होते हैं तो बहुत ज़्यादा हार्श केमिकल लोडेड जो प्रोडक्ट्स इस्तेमाल हो रहे होते हैं वो इनसे पैरों में कांटेक्ट में आ रहे होते हैं, वो अपने पैरों को कवर नहीं करते। ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है हमारे पैरों के ड्राई होने का, हमारे एड़ियों के फट जाने का। थर्ड रीज़न बहुत ही ज़्यादा आसान और समझ में आने वाला है, वो है जी अगर आपके वेदर में ड्राइनेस है, ठंड है, तो ऑब्वियसली आपकी पूरी बॉडी की स्किन के साथ साथ आपके पैर भी ड्राई होंगे। तो अगर आप पैरों को अच्छे से मॉइस्चराइज़ नहीं कर रहे हैं तो ये भी एक वजह बन सकती है आपके एड़ियों के फट जाने की। इसके अलावा बहुत सारे मेडिकल रीज़न्स भी वजह बन सकते हैं आपके एड़ियों के फट जाने की, जिसमें सबसे ज़्यादा कॉमन है जी ओबेसिटी, यानी अगर आपको मोटापे की शिकायत है तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है आपके एड़ियाँ फटने की। साथ ही ये सारे जो मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं, अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो ये भी कॉज बन सकता है। अब इन सारे मेडिकल रीज़न्स की डिटेल में मैं नहीं जा रही क्योंकि इससे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी और डिटेल्ड हो जाएगी। अगर आपको ज़रा सा भी शक हो कि इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। चलें जी, तो अब चलते हैं होम रेमेडी की तरफ। ये होम रेमेडी जितनी ज़्यादा सिंपल है उतनी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। तो भाई सिंपली आपको चाहिए होगा दो से तीन चम्मच ग्लिसरीन। आपने कोशिश करनी है कि आप प्योर ग्लिसरीन का ही इस्तेमाल करें। सेकंड इंग्रेडिएंट जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है जी aloe vera gel. Aloe vera gel अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस मिक्सचर को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप मार्केट वाली एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा मैजिकल और देसी इंग्रेडिएंट है जी हनी, यानी कि शहद। बनाने का तरीका जी बहुत ज़्यादा आसान है। सिंपली किसी साफ़ बाउल में आपने दो से तीन चम्मच ग्लिसरीन के ले लेने हैं, उसमें आपने एक से दो चम्मच एलोवेरा जेल ऐड कर देना है और साथ ही आधा चम्मच हनी का ऐड कर देना है। अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इस तरह के किसी भी कंटेनर में डालकर आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा आसान है। सिंपली रोज़ रात सोने से पहले आपने अपने पैरों को अच्छे से वॉश कर लेना है, अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद इस मिक्सचर को आपने अपने पूरे पैरों पर अप्लाई करना है। जी हाँ, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे सिर्फ cracked heels पर ही अप्लाई करें, आप इसे पूरे पैर पर अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ जहाँ ड्राइनेस है वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
और इसको अच्छे से अब्जॉर्ब करने के बाद आप कोई भी धुले हुए सॉक्स पहन लें। जी हाँ, धुले हुए मोज़े ही पहनने, आपने गंदे मोज़े नहीं पहनने। अगर आपके पास कोई पुराने सॉक्स का पैर हो तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इस तरह से पूरी रात आपने अपने पैरों को मोज़ों के अंदर कवर करके रखना है। इन केस गर्मियाँ हैं और मोज़े आप पूरी रात नहीं पहन सकते तो आप दो से तीन घंटा भी सॉक्स पहनकर उतार सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप पूरी रात ही इसे रखें। लेकिन अगर सर्दियां हैं और आप बर्दाश्त कर सकते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि आप पूरी रात सॉक्स पहने रखें। सॉक्स पहनने का मकसद बेसिकली मॉइस्चर को अपने पैरों में लॉक करना है। अगर आप चाहें तो आप दिन में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसमें थोड़ा सा कैरियर ऑयल ऐड कर लें, जैसे कोकोनट ऑयल हो गया, बादाम का तेल हो गया या कोई भी एसेंशियल ऑयल हो गया। यहाँ मैं आपको एक रियलिटी चेक देना चाहूँगी और वो रियलिटी चेक ये है कि भाई अगर आपकी एड़ियों की कंडीशन इस तरह की हो गई है तो प्लीज़ कोई भी होम रेमेडी ट्राई करने से पहले एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि किसी भी किस्म के फंगल इन्फेक्शन या एक्जिमा को ट्रीट करने के लिए ज़रूरी है कि आप मेडिसिन्स की तरफ जाएं और घर पर ही इसे ट्रीट करने की कोशिश ना करें। चलें जी, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे ग्लिसरीन हेल्प करेगी आपकी फटी एड़ियों को हील करने में। ग्लिसरीन कोई नया इंग्रेडिएंट नहीं है, बल्कि सालों से लोग इसे कॉस्मेटिक और ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल कर रहे हैं। ये एक बहुत अच्छा और इंस्टेंट मॉइस्चराइज़र है। आपने अक्सर बहुत सारे प्रोडक्ट्स के इंग्रेडिएंट में ग्लिसरीन का इस्तेमाल देखा होगा। साथ ही हमने इसमें ऐड किया था हनी यानी शहद और एलोवेरा जेल। ये दोनों ही बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स कैरी करते हैं। लेकिन बात अगर cracked heels की की जाए तो इनकी एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं हमारी फटी एड़ियों को हील करने में। जब ये तीनों चीज़ें एक साथ मिलाकर इस्तेमाल की जाती हैं तो ये बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स देती हैं, लॉन्ग टर्म रिज़ल्ट्स देती हैं। बस शर्त ये है कि आपको इसे रिलीजियसली रेगुलरली पेशेंट्स के साथ इस्तेमाल करना है। चलें जी, तो इस्तेमाल करने का तरीका तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। आपने इसे तब तक इस्तेमाल करना है जब तक आपकी cracked heels भर ना जाएं। इसी के साथ करती हूँ वीडियो को एंड। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो और रेमेडी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।